हेलो फ्रेंड, आज मैं चने दाल का सब्जी बना रही हूँ। चना दाल को दो से तीन घंटा फुला दी थी, उसे अच्छी तरह से साफ़ करके पीस लिया है। अब इसमें थोड़ा मसाला डालूँगी, हल्दी पाउडर, अजवाइन, गरम मसाला, कटा हुआ प्याज। प्याज आप कम ज़्यादा कर सकती हैं, मैंने दो डाला है इसमें। स्वाद के अनुसार नमक। अब इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालें। अब इसे अच्छी तरह से मिला लें। अब एक पैन में सरसों का तेल गरम की हूँ। हाथ में पानी लगाने से चिपकेगा नहीं। तेल गरम हो गया है, अब मीडियम कर दी। अब एक एक करके इस तरह से बनाऊंगी। इसी तरह से सारे दाल का बनाऊंगी। जब घर में सब्जी नहीं रहता है तो समझ में नहीं आता है क्या बनाए क्या नहीं। इस तरह से भी कभी-कभी बनाकर खाना चाहिए, टेस्ट बदल जाता है। ये देखिए मैंने उलट पलट कर इसे पका लिया है। अब एक एक करके निकालें। ये देखिए पूरा बन गया है दोस्तों। तेल ज़्यादा है, इसे मैं निकालूंगी। जिस तेल में पकौड़ी बनाई थी उसी तेल में बनाऊंगी। थोड़ा हींग, जीरा, तेज़पत्ता, अब इसमें कटा हुआ प्याज डाल रही हूँ। तीन प्याज डाली हूँ। नमक डाल रही हूँ थोड़ा ताकि प्याज गल जाए। अब इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालें। ये टमाटर का पेस्ट है। अब इसे अच्छी तरह से सबको भूनना है। धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, काश्मीरी मिर्च। अभी इन सभी को अच्छी तरह से भूनें। मैं इसमें थोड़ा पानी डालूँगी ताकि मसाला जले नहीं। ये देखिए दोस्तों, मसाला भून चुका है, तेल छोड़ दिया है। अब थोड़ा कसूरी मेथी डाल रही हूँ। ये ज़्यादा ना डालें, नहीं तो सब्ज़ी कड़वा लगेगा। ये बिल्कुल भून चुका है। ये देखिए, जो दाल का पकौड़ी बनाई थी उसी में से थोड़ा बचा ली थी, इसे भी डालकर भूनी हूँ। हल्का सा पानी डालें। ये देखिए दोस्तों, मसाला से तेल छोड़ दिया है। अब ये पानी डाल रही हूँ। जिस कटोरा में दाल था उसी कटोरा से डाल रही हूँ।
आपको जितना ग्रेवी रखना है उसी हिसाब से पानी डालें। ये गरम मसाला है। अब इसमें सारे पकौड़ी डाल दें। अच्छी तरह से मिलाकर ढक देना है दो मिनट के लिए। पानी थोड़ा कम लग रहा है। अब इसे ढक दें। अब दो तीन मिनट के लिए इसे उबालूँगी। ये देखिए, बिल्कुल पक चुका है। ये ठंडा होने के बाद बिल्कुल गाढ़ा हो जाएगा। एक निकाल कर दिखा रही हूँ। ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगे, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें दोस्तों। ये बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनी है। Thank you.